आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सरकारी कोविड अस्पतालों को पचास हजार मेड इन इंडिया वेंटिलेटर की आपूर्ति के लिए पीएम केयर्स फंड ट्रस्ट से दो हजार करोड़ रूपये आवंटित किए गए हैं। इसके अतिरिक्त एक हजार करोड़ रूपये प्रवासी मजदूरों के कल्याण के लिए उपलब्ध कराए गए हैं। अभी तक दो हजार नौ सौ तेईस वेंटिलेटर बनाए जा चुके हैं, जिनमें से एक हजार तीन सौ चालीस वेंटिलेटर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उपलब्ध करा दिए गए हैं। इसके अलावा प्रवासी मजदूरों के कल्याण के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। गुजरात, दिल्ली, पश्चिम बंगाल, बिहार, मध्यप्रदेश, राजस्थान और कर्नाटक को भी फंड उपलब्ध कराया गया है। प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या बारह हजार से ज्यादा हो गई है। हालांकि इनमें से नौ हजार दो सौ पंद्रह लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया है कि राज्य में रिकवरी दर छिहत्तर प्रतिशत हो गई है। अनूपपुर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिला कोरोना मुक्त हो गया है। पांच वर्षीय बालक सहित अंतिम चारों संक्रमितों को आज अस्पताल से छुट्टी दी गई है। उधर नीमच में अट्ठासी वर्षीय बुजुर्ग कोरोना को हराकर घर लौटे। जबलपुर में चार नए मरीजों के साथ संक्रमितों की संख्या तीन सौ पैंसठ हो गई है। छिंदवाड़ा में आज ग्यारह संक्रमितों का पता चला है।
कल मिले संक्रमित मरीजों को मिलाकर जिले में कोरोना मरीजों की संख्या तिरालीस हो गई है, जिसमें से 11 मरीज पहले ही ठीक होकर घर जा चुके हैं। इसके अलावा दो लोगों की संक्रमण से मौत हो चुकी है और नए संक्रमित मरीजों को मिलाकर कुल 20 एक्टिव केस जिला अस्पताल में भर्ती हैं। गौर करने वाली बात यह है कि कल मिले कोरोना पॉजिटिव मरीज कम उम्र के युवा हैं, जिन्हें जिला अस्पताल लाकर भर्ती कराया गया है। राकेश प्रजापति, आकाशवाणी समाचार, छिंदवाड़ा।
कोरोना संकट को देखते हुए स्कूल के बाद अब कॉलेज के विद्यार्थियों को भी जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। स्नातक प्रथम वर्ष और द्वितीय वर्ष तथा स्नातकोत्तर द्वितीय सेमेस्टर के परीक्षार्थियों को बिना परीक्षा दिए अगली कक्षाओं में प्रवेश दिए जाने का फैसला किया गया है। विद्यार्थियों को उनके पिछले वर्ष या सेमेस्टर के अंकों या आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर अगली कक्षा या सेमेस्टर में प्रवेश दिया जाएगा। इससे प्रदेश में स्नातक, स्नातकोत्तर के सत्रह लाख सतहत्तर हजार परीक्षार्थियों को सुविधा होगी। स्नातक अंतिम वर्ष तथा स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर के परीक्षार्थियों के पूर्व वर्षों या सेमेस्टरों में से सर्वाधिक अंक प्राप्त परीक्षा परिणाम को प्राप्तांक मानकर अंतिम वर्ष या सेमेस्टर के परीक्षा परिणाम घोषित किए जाएंगे। ऐसे परीक्षार्थी जो परीक्षा देकर और सुधार चाहते हैं, उनके पास परीक्षा देने का विकल्प भी रहेगा। वे आगामी घोषित तिथि पर ऑफलाइन परीक्षा दे सकेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल विश्वविद्यालयों की परीक्षाओं और स्कूलों को फिर से खोले जाने की स्थिति को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक की, जिसमें फैसला लिया गया कि स्कूलों को फिर से खोलने का निर्णय इकतीस जुलाई को समीक्षा करने के बाद लिया जाएगा।
केंद्र सरकार ने फैसला किया है कि कोरोना महामारी के कारण इस साल भारत से हज यात्री सऊदी अरब की यात्रा पर नहीं जाएंगे। अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने आज बताया कि सऊदी अरब के हज और उमराह मंत्री डॉक्टर मोहम्मद सालेह बिन ताहिर ने उन्हें फोन पर इस साल हज यात्रियों को सऊदी अरब नहीं भेजने का सुझाव दिया है। हज के लिए कुल दो लाख तेरह हजार आवेदन प्राप्त हुए थे। बिना किसी कटौती के पूरी रकम ऑनलाइन आवेदकों के बैंक खातों में भेज दी जाएगी। उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और केंद्रीय गृह मंत्री ने आज भारतीय जनसंघ के संस्थापक और प्रसिद्ध शिक्षाविद डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी डॉक्टर मुखर्जी को श्रद्धांजलि अर्पित की। इधर भोपाल स्थित प्रदेश भाजपा कार्यालय में डॉक्टर मुखर्जी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। अब बात मौसम की। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के कई हिस्सों में कल रात से बारिश का सिलसिला जारी है। पिछले 24 घंटों के दौरान सीहोर, होशंगाबाद, विदिशा, शिवपुरी, सिवनी जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश हुई। जबलपुर, रीवा, शहडोल संभागों के जिलों में कई स्थानों पर बारिश का दौर जारी है। लगातार बारिश से तापमान में कमी आई है, लेकिन कहीं कहीं उमस महसूस की गई है। सतना जिले में आज बारिश होने से लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली। उमरिया जिले में भी आज सुबह से भारी बारिश हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार आज रीवा, सतना, उमरिया, डिंडौरी, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर सहित सत्रह जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगरमालवा जिले में वर्ष 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को घर घर नल कनेक्शन उपलब्ध कराया जाएगा। शहडोल जिले में दो लाख पैंतीस हजार जाति प्रमाण पत्र बनाए गए हैं और सदियों पुरानी और विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा ओडिशा के पुरी में कुछ शर्तों के साथ आज शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेशवासियों को जगन्नाथ यात्रा की बधाई दी है। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।